सो हे गईज वेलकम बैक, सिटिजन एमेंडबेंट एक को लेके बहुत ही बड़ी न्यूज आ चुक है अभी, एक्चिली इतने दिन से इसने का जो हंगामा चल रहा है, और इसका पूटेज बहुत जादा ही चल रहा है, इस्पेशल जेनियू में और यूपी में तो बहुत ज लागो हो चुका है, पूरे इंडिया में ही 10 जैनुवेरी से ये लागो हो चुका है अल्रेडी, तो वीजेवी गवर्मेंट लें इसे अभी कानूनी तरीके से एक नोटिस के जरी इसे पूरा इंडिया पे लागो कर दिया है, और अगले कुछी दिनों में हर कोई स्टेट पर ही इसे applicable कर दिया जाएगा, इसमें से जितने भी बीजेवी शाषित स्टेट है, स्पेशल ही जैसे की एक्जमपल, यूपी, त्रिपुरा या और जितने भी स्टेट है आसाम, वहाँ पर इसे ज्यादा जल्दी से लागो किया जाएगा, क्योंकि वहाँ पर इसका ज्या लागो कर दिया जाएगा, तो ताजा खबर ही अगर आप इसे पसंद करते हैं या नहीं करते हैं आप भी कोई मैटर नहीं करता है कि अल्रोड़ी इसे लागो कर दिया गया है, देश में इतने जादा, मतलब इसका प्रोडेस्ट हुआ है, अभी भी चल रहा है, सारे इंडर के लिए मैं बता देता हूँ, सिटिजन में एक्ट में जो था वो यह था जो आफगानिस्तान, पाकिस्तान और बंगलादेशीं तीन कंट से दो आजाद चौदा से पहले जितने भी मुस्लिम कम्मुनिटी को लोगो छोड के बागी छे कम्मुनिटी को लोग आये है लेकिन इसमें जो और एक बता देता हूँ जो दंगे मेक्सिमम हुए है वो ही है कि जो छे कम्मुनिटी इसमें मुस्लिम को क्यों नहीं मतलब इंक्लूट किया गया है और जो इसमें विजवी का स्टैन था वो यह था जो तीन कंट्री है वो अल्रेडि मुस्लिम प्रधान देश से वहाँ पर जो माइनोरिटी बाकि छे कम्मुनिटी लोगों को पहुती जादा हिंसा जेलनी परती थे और उन लोग सेफटी सीकुरिटी के लिए जो इंडिया पर आयो है इसी वज़े से जो इन लोगों को इंडिया का सी रिजन्शिप दिया जाएगा आई होप अगर आप चैनल पर ना है तो सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब किजिएगा मिलते हैं नेक्ट वीडियो पर